पाटिल के पंच के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं जीएस विवेक। कौन है सबसे बड़ा मैच विनर दिल्ली के लिए, शिखर धवन जो कि एस्टैब्लिश खिलाड़ी हैं या फिर रिषभ पंत जो कि एक्सप्लोसिव खिलाड़ी हैं? जानते हैं पाटिल के पंच में सीधा संदीप पाटिल से। संदीप, बहुत बहुत स्वागत आपका। डायरेक्ट सवाल, रिषभ पंत बड़ा प्लेयर दिल्ली के लिए या फिर शिखर धवन?
नहीं, सीधा सवाल अगर आपने किया है तो मैं कहूँगा शिखर धवन ही, क्योंकि शिखर धवन पारी की शुरुआत करता है और शुरुआत से लेके अंत तक खेलने का उसे मौका भी मिलता है। ऋषभ पंत के पास इतने सारे you know overs नहीं होते, क्योंकि वो बल्लेबाजी के लिए आता है नंबर पाँच या छः, जैसी भी स्थिति हो टीम की, उस हिसाब से उसे भेजा जाता है। तो अगर तीन चार ओवर में अगर आप चाहते हैं कि हर मैच ऋषभ पंत जीता है तो ये मुमकिन नहीं है। लेकिन जी हाँ, शिखर धवन जो हमेशा ओपनिंग करते हैं किसी भी टीम के लिए हो, जिसको 20 ओवर खेलने का मौका मिलता है, 120 गेंदें खेलने का मौका मिलता है, तो डेफिनेटली उसको ज़्यादा चांसेस, उसको आ, मैं कहूँगा कि वो ज़्यादा मेरी नज़र से मैच विनर रहने वाला है।
इंटरेस्टिंग पॉइंट संदीप, लेकिन मैं बस ये पूछना चाहूंगा कि क्या सिर्फ इसी वजह से रिषभ पंत ओपनिंग नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि पृथ्वी शॉ और शिखर पहले से ही टीम में मौजूद हैं, श्रेयस अय्यर जो कि एक और ओपनर हैं, टॉप ऑर्डर है, वो भी नंबर तीन पर आते हैं, कप्तान है टीम के, इसी वजह से ऋषभ को नीचे लेके आया जाता है क्योंकि ऋषभ दिल्ली से आमतौर पर ओपनिंग भी करते थे, इंडिया अंडर 19 के लिए भी ऋषभ ने ओपन किया हुआ है। संदीप,
देखिए, ओपन करना किसी ऐरे गहरे का काम नहीं है। आप बचपन से लेके जब आप क्रिकेट की शुरुआत करते हैं तब से लेके आपका नंबर तय हो जाता है। अगर कोई खिलाड़ी ओपनर साबित करना चाहता है शुरू से लेके, जैसे ऋषभ पंत की बात आप कर रहे हैं कि अंडर 19 के लिए भी उन्होंने ओपन किया था, लेकिन यहाँ पे हम जो टी ट्वेंटी में देख रहे हैं, ना सिर्फ एक ऋषभ पंत है, काफ़ी बाकी you know बीस खिलाड़ियों का खेमा होता है, जो स्क्वाड होता है बहुत बड़ा स्क्वाड होता है और उसमें काफ़ी लोग, काफ़ी ऐसे विकल्प होते हैं ओपनर के रूप में या मेकशिफ्ट अरेंजमेंट जिसे हम कहते हैं कि एक मैच में आप प्रयोग के रूप में या you know एक गैम्बल करते हैं। लेकिन मैं मैं चाहता हूं कि जो ओपनर होता है वो ओपनर ही रहना चाहिए। अगर ऋषभ पंत को ओपनर इसके आगे वाले आने, आने वाला जो समय है या भारत को अगर उसको भारत के लिए खेलना है तो उसको कहना होगा कोच को या कप्तान को कि मैं ओपन करूंगा, तो ही फिर बात बनेगी। अगर एक मैच में उसको उसे आप ओपन के लिए भेजो और दूसरे मैच में आप छः नंबर पे भेजो तो ये गड़बड़ हो जाएगी।
जी संदीप, एक आखिरी सवाल दिल्ली कैपिटल्स पे ही कि एक तरफ आपके पास पृथ्वी शॉ, शिखर धवन, रिषभ पंत, श्रेयस अय्यर, बहुत एक्साइटिंग सा टैलेंट है जो आगे अगले चार पांच साल पर इंडियन क्रिकेट को अच्छा सर्व करेगा, वो अभी तक इतना क्लिक नहीं कर पाया है।
दूसरी तरफ है चेन्नई सुपर किंग्स, जहां पर सारे एक्सपीरियंस खिलाड़ी काफी टाइम से खेलते आ रहे हैं, वो अच्छी तरीके से फिर भी खेल रहे हैं, इनकी टीम अच्छा कर रही है, एक मैच वो भले ही हार चुके हैं। इसकी क्या वजह आप मानते हैं दिल्ली कैपिटल्स अभी तक जो है पूरे फॉर्म में नहीं आई है?
वजह एकदम सिंपल है विवेक, अगर आपको आपका रोल क्या है इसका अगर पता नहीं है, मैच के सुबह के दिन, मैच शुरू होने से पहले आधा घंटा या एक घंटा या मैच के सुबह अगर आपको बताया जाता है, आपको भेजा जाता है या बुलाया जाता है कि इस मैच में आप ओपन करने वाले हो या इस मैच में आप मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करने वाले हो, तो सारी गड़बड़ हो जाती है। हर खिलाड़ी चाहता है कि मैच से पहले एक दिन पहले अगर उसे उसे रो, उसका जो रोल है उस मैच में, चाहे वो बॉलर हो चाहे वो बैट्समैन हो या उसकी फील्डिंग पोजीशन हो, जब तक उसका ये रोल उसको बताया नहीं जाता है तब तक वो अच्छा प्रदर्शन कर नहीं पाता है। तो यही हो रहा है। श्रेयस अय्यर ने कभी बंबई के लिए ओपन नहीं किया। ये टी ट्वेंटी की बात है जो हम देख रहे हैं, विराट कोहली भी ओपन में चले आते हैं, बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं जो कोशिश करते हैं कि ओपन करने की, लेकिन हमेशा मैं मेरा ये मानना है कि हर एक नंबर का अपना अपना काम होता है, चाहे एक नंबर हो, दो नंबर हो, तीन नंबर हो, जो ओपनर्स होते हैं, फिर मिडिल ऑर्डर होता है, लोअर मिडिल ऑर्डर होता है। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कप्तान और कोच के लिए कि उनके जो खिलाड़ी है, जो 11 चुने गए खिलाड़ी है, जो मैच खेलने वाले हैं, उनको उनका रोल बता दिया जाए मैच से पहले।
बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है यहाँ पर संदीप ने कहा है, क्योंकि एक तरफ संदीप का ये मानना है कि जिसका जो काम है वही करना चाहिए, टॉप ऑर्डर टॉप ऑर्डर में, मिडिल ऑर्डर मिडिल ऑर्डर में, लेकिन वहीं पर एक और थ्योरी है कि आपके बेस्ट वन टू थ्री फोर बल्लेबाज को मैक्सिमम मौका मिलना चाहिए, क्योंकि ये फॉर्मेट में सिर्फ 120 गेंदें हैं। शायद इसी वजह से विराट, श्रेयस अय्यर और बाकी सब टीमों में अपने बल्लेबाज अपने बैटिंग ऑर्डर को ऊपर नीचे करते आ रहे हैं। इस बात पर और भी बहस करते रहेंगे। पाटिल के पंच के इस एपिसोड में इतना ही। आप देखते रहिए Wah Cricket.